वाट्सेप पे काईज धमा के दर एक न्यूस के साथ आ गया हूँ 2020 में सबसे ज़्यादा अच्छा एक न्यूस अगर कोई फेसबुक हम लोगों को दे तो यह है वाट्सेप पे में के एंट तक आपको यह फीचर अपने मोबाइल में देखने के लिए मिल जाएगा तो क्या है यह फीचर क्या है वाट्सेप पे जैसे कि आप गूगल पे या पेपैल या पेटीम कोई भी एप्लिकेशन को यूज करते अब आप घर बैठे-बैठे कोई भी चीजे मंगवा सकते हैं वाट्सेप पेगे तुरू किसी भी दोस्तों के एकाउंट में ट्रांसवर कर सकते हैं रिसेली फेसबुक जियो के साथ कुलैब किया है तो आप जियो माट से कोई भी ग्रॉसरी आइटेम भी घर बैठे- यह सबसे जादा आसान एक चीज हम लोगों को देखने के लिए मिलेगा क्योंकि देखिए बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो वाट्सेप तो यूज़ करते ही होंगे लेकिन गूगल पेसे या फिर मैं बोलूँ पेटियम से उतना जादा कमफरेबल नहीं है जो इंटरफेस पैसे भेज सकते हैं पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं या फिर आप उनलाइन ट्रांसक्षन भी कर सकते हैं अभी देखिए मुझे अगर मैं परसेणली अपने वाधे में बात करूं तो मुझे पसंद नहीं है कि मेरे फॉन में औरmore application लाओ मैं जैसे कि google पर यूज़ करता हूं google RBI का हर एक regulation WhatsApp मान चुका है, February के end में ये release होने वाला था application, जो WhatsApp Pay का जो feature है, वो actually February के end में लाने वाला था Facebook, लेकिन RBI का जो regulation है, वो WhatsApp मानने को तयार नहीं था, इसलिए थोड़ा देर हो गया, May के end में आ रहा है और मैं बता दूँ, सबसे important जो चीज़ वो है security, इस बार आपके bank account के जितने भी documents होंगे, आपके जितने भी data होंगे, वो सारे data इंडिया के server में ही store होंगे, ये RBI का एक regulation है और ये WhatsApp मानने को तयार हो गया है, तो मैं बता दूँ, आपके जो documents है, आपके जो सारे data हैं, वो सारे documents safe है, secure हैं और इंडिया में ही है, Facebook ने ये बहुत ही अच्छा काम किया है, क्योंकि अगर अभी recent situation की बात करों, तो Facebook बहुत सारे security problem से गुज़ा चुका है, इसलिए WhatsApp पे बहुत ज़्यादा secure बनाने की कोशिश किया है, तो WhatsApp ही क्यों, Facebook खुद के messenger application में, या Facebook application में, या फिर Instagram में भी डाल सकता था, WhatsApp में क्यों, क्योंकि WhatsApp सबसे ज़्यादा popular application है, अब अपने relative को या दोस्तों को पूछ लीजे, जिनके पास mobile है और internet connection है, उनके पास WhatsApp तो हों गई, 99.9% होंगे, उनके पास Facebook नहीं हो सकते है, उनके पास Instagram कभी, ओ Instagram के बारे में सुन भी नहीं सकते हैं, ऐसा भी हो सकता है, लेकिन उनके पास WhatsApp जरूर होंगे, और इस बहुत थोड़ा सब लेट होगा, क्योंकि जो कुछ rules and regulations follow करने पड़ेंगे, और सिर्फ इंडिया में ही नहीं, या आप international ने भी transaction कर सकते हैं, Facebook ने ऐसा confirm किया है हम लोगों को कि under 6 months, वो लोग अभी काम कर रहे हैं, under 6 months, ऐसा एक वो लोग update पुश करेंगे, उस update से globally ये launch होगा, और आप घर बैठे बैठे, दुनिया के किसी भी कोने में ये application के तुरू पैसे transfer कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा बात है, दीखें, मैं बहुत ज़दा excited हूँ, make end में WhatsApp पे आने के लिए, और मैं आपको ये दावे के साथ कह सकते हूँ कि WhatsApp पे आने के बाद, अगर वो successful रहा, अगर वो secure रहा, तो Paytm, Google पे या Payfuel के दीन खतम, WhatsApp का सिर्फ इंडिया में 400 million plus customers है, और दुनिया में और जादा है, तो बहुत जादा successful बनने वाला है ये project, Facebook का, और मैं ये कह सकता हूँ कि 2020 में सबसे innovative एक काम किया है, तो क्या guys, आप excited है WhatsApp के तुरू अपने दोस्तो को treat देने के लिए, या फिर कुछ चीजे खरीदने के लिए, WhatsApp पे के through, मैं बहुत जादा excited हूँ, तो guys, इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, ये वीडियो कैसा लगा आप हमें, comment section में जरूर से बताए, अच्छा लगा तो like कीजे, दोस्तो को subscribe कर लिजे, क्योंकि मैं ऐसे ही innovative inventions के news लेके हर हफते आता रहता हूँ, चलिए अगले वाड़े वीडियो में मिलते हैं, take care, bye bye